जारकन विधान सभा के शीत कालिन सत्र का आज पांचवा दिन हैं, शीत कालिन सत्र की कर्रवाई का आज आखरी दिन, आज भी विपक्ष की ओर से हंगामा किया जाएगा यही आसार नजर आ रहे हैं तो फिलहाल ये इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जारकन विधान सभा के शीत कालिन सत्र का आज पांचवा दिन है शीत कालिन सत्र की कारवाई का आज आखरी दिन है यानि कि ये पांचवा दिन आखरी दिन है आज भी विपक्ष की ओर से हंगामा की आसार ने देखा कि विपक्ष ने सरकार को घेरने की कोशिश की, तमाम मुद्दो को लेकर आवास बुलंद की और ना केवल सरकार को घेरा, बलकि फर्ष पर लेटकर भी प्रदाशन किया गया, विपक्ष की ओर से सरकार का विरोध किया गया. इसको लेकर आज भी यही उम्मीद की जा रही है कि विपक्ष आज भी सरकार को घेरने का ही काम करेगा शीत कालिल सत्र की कारवाई बीते चार दिनों से जारी है आज आखरी और पांच बाद दिन है लेकिन आज भी विधान सभ़ा की कार्रवाई के दौरान विपक्ष की ओर से सत्ता पक्ष को घेरने की कोशिश जारी रहेगी हातों में तक्तिया लेकर विपक्ष के सभी विधायक बैठे हुए हैं फर्ष पर बैटकर तो कभी फर्ष पर लेटकर विरोध किया जा रहा है और इस विरोध प्रदर्शन के बीच लगातार विपक्ष अपनी आवाज को बुलंद कर रहा है तो फिलाल ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जहां शीद कालिन सत्र की कारवाई लगातार जारी है आज पांचवा और आर्खरी दिन है लेकिन विपक्ष यानि की बीजेपी लगातार सत्ता पक्ष को घेर रही है और ना केवल सत्ता पक्ष को बल्कि मुख्यमंत्री ह हिमन सुरेन को लेकर भी तमाम आरोप लगाए गाए हाथों में तक्तिया लेकर और उन तक्तियों पर तरह तरह की बाते लिखकर सरकार का विरोध किया गया और मनी लॉंडरिंग मामले में सीम हिमन सुरेन पर भी कई आरोप लगाए गाए हाला कि भारतिर जरता पार्टी की और से ये विरोध लगातार जारी है आज आकरे दिन है लेकिन आकरे दिन भी विरोध के ही आसार नजर आ रहे हैं उमीद यही की जा रही है कि आज भी विरोध किया जाएगा हारा की शीद कालिन सद्र के दौरान तमाम मुद्दों को लेकर चर्चा होनी थी जो राज जी की परिशानिया हैं उनको लेकर चर्चा होनी थी आकर उन परिशानियों पर पक्ष और विपक्ष की सहमती बहुत जादा जरूरी है लेकिन बागजूद इसके विपक्ष के अपने मुद्दे हैं तो वहीं सत्ता पक्ष के अपने मुद्दे हैं दोनों ही पक्षों की ओर से विरोत किया गया तो किसी ने समख्थन किया लेकिन आज पांचवा दिन है और पांचवे दिन भी विरोत के ही आसार नज़र आ रहे हैं विपक्ष के ओर से हंगामेदार कारवाई रही चार दिन तक अब पांचवा दिन भी क्या हंगामेदार होगा ये देखने वाली बात होगी तो शीद कालीन सत्र की कारवाई लगता जारी है आपको बता रहें कि फिलहाल चार दिन का समय बीच चुका है पांचवा दिन आज है और आज ही आखरे दिन विधान सभा की कारवाई का है लेकिन कार्रवाई की दौरान आखिर किन मुद्दों को लेकर अब और आवाज बुलम करेगी बीजेपी ये भी देखने वाली बात होगी